नमस्कार, मैं हूं Praveen Gautam. दोस्तों, PM Modi दावा करते हैं कि वो गरीबों के प्रधानमंत्री हैं, लेकिन दोस्तों वाकई ऐसा होता तो PM Modi आज Ahmedabad में World Cup का Final मैच देखने नहीं जाते, बल्कि Ahmedabad की बजाय Uttarkashi जाते, जहां 41 गरीब मजदूर जिंदगी और मौत का मैच खेल रहे हैं, वो भी PM Modi की महत्वाकांक्षी योजना की वजह से। और हमारे देश के प्रधानमंत्री Ahmedabad में क्रिकेट मैच का आनंद लेने जा रहे हैं, जो दिखाता है कि PM Modi की प्राथमिकता वही होती है जहां ज्यादा कैमरे लगे रहते हैं। और फिलहाल कैमरों का ध्यान Ahmedabad में World Cup Final पर है और होना भी चाहिए। क्रिकेट इस देश में जिया जाता है और हमारे देश की क्रिकेट टीम ने करोड़ों लोगों को, एक अरब से ज्यादा लोगों को खुशियां दी हैं और सारा देश दुआएं कर रहा है कि क्रिकेट टीम World Cup जीते। लेकिन क्या वहां प्रधानमंत्री का कोई काम है? चलो, देश के प्रधानमंत्री के World Cup Final देखने में भी कोई बुराई नहीं है, लेकिन जब एक राष्ट्रीय आपदा हो तो क्या PM Modi को इस तरह जाना चाहिए? मैंने राष्ट्रीय आपदा इसलिए कहा क्योंकि 41 हमारे देश के गरीब मजदूर अगर सरकार की महत्वाकांक्षी योजना की वजह से, सरकार की वजह से टनल में फंसे हुए हैं तो ये एक राष्ट्रीय आपदा है। अगर गरीबों की जिंदगी का कोई मोल है तो ये एक राष्ट्रीय आपदा है। और प्रधानमंत्री जा रहे हैं Ahmedabad में मैच का आनंद लेने। PM Modi को कायदे से Uttarkashi जाना चाहिए क्योंकि टनल में मजदूरों को फंसे हुए 8 दिन से ज्यादा हो गए और खबरें बता रही हैं कि उनका हौसला टूट रहा है। वो पानी वाली पाइपलाइन के जरिए संदेश दे रहे हैं कि कब तक हम ड्राई फ्रूट्स के जरिए जिएंगे, आप हमें सिर्फ झूठा आश्वासन दे रहे हैं या फिर निकाल भी पाएंगे। हालांकि रेस्क्यू टीम पूरी कोशिश कर रही है, दिल्ली से भी मशीन मंगाई गई, उसके बाद इंदौर से भी मशीन मंगाई गई और अब खबर आ रही है कि हॉलैंड से मशीन मंगाई जा रही है। तो रेस्क्यू टीम और हमारी तमाम, अ, जो विभागों की टीम है वो पूरी कोशिश कर रही है, लेकिन देश के प्रधानमंत्री का दायित्व है कि वहां जाकर उन मजदूरों का हौसला बढ़ाए जो Modi की महत्वाकांक्षी योजना की वजह से फंस गए। दोस्तों, कई बार हादसे हो जाते हैं, आप इसे इत्तेफाक कह सकते हैं, लेकिन यह हादसा नहीं है, यह हादसे को बुलावा है। क्योंकि ये जो चार धाम यात्रा का प्रोजेक्ट है, इसको लेकर तमाम पर्यावरण एक्सपर्ट ने चेतावनी दी थी कि भूस्खलन की बहुत सारी घटनाएं हो सकती हैं। ये विकास का प्रोजेक्ट नहीं है, बल्कि ये प्रोजेक्ट केदारनाथ जैसी भयंकर आपदा को बुलावा दे सकता है। लेकिन Modi सरकार इस प्रोजेक्ट को पूरा करने पर आमादा है। इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट ने जो हाई पावर कमेटी बनाई थी, उसने भी कहा था कि जो काम चल रहा है उसमें पर्यावरण के मानकों का ख्याल नहीं रखा जा रहा और भविष्य में भूस्खलन की घटनाएं इसकी वजह से हो सकती हैं। और वैसा ही हुआ, टनल के निर्माण में भूस्खलन हो गया और 41 मजदूर आज जिंदगी और मौत के बीच जूझ रहे हैं। 8 दिन हो गए। हमारे देश के प्रधानमंत्री ने एक ट्वीट तक नहीं किया इन मजदूरों के लिए। मुझे याद है कि पिछले World Cup में, अ, टी ट्वेंटी World Cup था शायद, तब प्रधानमंत्री ने शिखर धवन के अंगूठे की चोट के बाद ट्वीट किया था कि पूरा देश आपके साथ है, आप चिंता मत करिए, आपको चोट लगी है, मैं समझ सकता हूं आपका दर्द। तो इन 41 मजदूरों के लिए ना तो PM Modi ने किसी चुनावी रैली में जिक्र किया, ना कोई ट्वीट किया। मैं नहीं कहता कि सरकार इनको बचाने की कोशिश कर रही नहीं कर रही, सरकार पूरी कोशिश कर रही है, पूरा देश इन 41 गरीब मजदूरों के साथ है, लेकिन जब तक ये 41 मजदूर बाहर नहीं निकल जाते, देश के प्रधानमंत्री को इस तरह क्रिकेट मैच में जाकर आनंद लेना शोभा नहीं देता। आप PM Modi के मजदूरों के संकट के बीच इस तरह मैच देखने को लेकर क्या सोचते हैं? बहुत सारे लोग कह सकते हैं कि यार नेगेटिव थॉट्स हैं, हर बात में PM Modi को घसीट लिया जाता है। ऐसा नहीं है, इसके पीछे मेरे अपने लॉजिक हैं, क्योंकि ये मजदूर अपनी खुशी से या इत्तेफाक से वहां नहीं फंसे, PM Modi की महत्वाकांक्षी योजना की वजह से फंसे हैं। तो PM Modi की सबसे पहली जिम्मेदारी है इन मजदूरों की सुरक्षित घर वापसी कराई जाए, इनको सुरक्षित निकाला जाए। मोदी जी पाइपलाइन के जरिए उनसे वैसे ही बात करें जैसे मेडल जीतने के बाद खिलाड़ियों से फोन पर बात करते हैं। उनका हौसला बढ़ाएं कि आप चिंता मत करिए, मैं आपके साथ हूं, मैं आपको बाहर निकालूंगा, चाहे जो करना पड़े। उन मजदूरों के घर वाले भी शिकायत कर रहे हैं कि हमारे भी यहां पर रहने खाने का इंतजाम नहीं कर पा रहा प्रशासन। तो PM Modi और मोदी सरकार के मंत्रियों को मैच की बजाय वहां के प्रबंध देखने चाहिए। मैच के प्रबंध देखने के लिए जय शाह काफी है। आप ऐसे संकट के बीच PM Modi के क्रिकेट मैच का आनंद लेने को लेकर क्या सोचते हैं? comment बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो thanks के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।